नमस्कास होगा थे आपका हॉंबिल टिवी भारत पर आएए एक नजर डालते आप तक की खबरों पर उत्रप्रदेश में होने वाले उप्चनाफ को लेकर राजे मंत्री ने कारकरताओं की साथ एक महत्व पूर्ण बैठक की है इस बैठक में मंत्री ने कुंदर की विदान सभा शेत्र में पार्टी के कारकरम में भी भाग लिया समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी पर आरोप लगाते हुए मंत्री ने समाजवादी पार्टी नेताओं पर गंबीर आरोप भी लगाए सतीश चंद्र शर्मा ने बयान देते हुए यह कहा कि सपा नेताओं के खिलाफ कई गंबीर आरोप है जिनकी जांच होनी चाहिए यह बैटक थाना मुंडापांडे शेत्र में आयोजीत की गई जहां मंत्री और पार्टी कार्यकरताओं ने आगामी उप्चनाव के लिए रणनीतियों पर चर्चा की देखे देश के प्रधान मंत्री आदर्निये नरेन मौदी जी के मादरसन में प्रदेश के माने मुखवंति फूर्योग्याय पनाच जी के नेततमे उत्तरपदेश 2017 से दियंतर विकास के पत्पर अज़शर है पूरे देश के अंदर उत्तरपदेश आज देशे के साथ आग बॉन के साथ लोग का विश्वास हैं वहीं सभी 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 नौशिटेटू पर बातिम्हें पहले सउगत हैं दोहजार सत्रा में हम लोगों ने देखा किस तरीके से पहले समाजवाधी पार्टि का गुंडा राज था माफिया राज था किस तरीके से माफ्याओं को पुस्साहन दिया जा रहा था इसी से तरस्थ होकर भारती जनता पार्टी को जनादेश मिला था उसके सर्मानिप जनता ने दिया था और मुझे पूरा भरूसा है कि जो सरकार है जो ऐसे लोग हैं जो कानून को हाथ में ले रहे हैं उसमें नेमान पूर्ण है और भारती जनता पार्टी का यहां कमल खेलेगा और यहां की जन्भावनाव के अंडूप कुंदुर्की की का विकास होगा जाद पंद मत मजहाद से उपर उफकर हमारी सरकार ने योजनाओं का लाप सब तक कहुंचाने का काम किया है योजनाइश सब तक सब क को मिली है बिना भेदभाव के सब को मिले हुए इस नात Eachaimer अब पूरा अभुरसा कि आज लोग बिकास चाहते हैं लोग तो मुझे पूरा भörसा है कि कुंदुर्की के जनता भारती जनतापाठी के विकास के सात में है भारती जनता पार्टी के चुनेगी भारती पार्टी के मुताबिक 6 नवंबर को एक महिला ने शिकायत की थी कि इन युवतियों ने उनके पती को अशलील फोटो और वीडियो के जरिये ब्लैक मेल कर 13-15 लाख रुपे एंट हैं। पुलिस ने आरोपी युवतियों के पास से 2,40,000 जब्द किये हैं और आशंका जताई है कि इन युवतियों ने और भी लोगों को इसी तरह फंसा कर ब्लैक मेल किया होगा। तो उसने उसमें लिखा हुआ था कि लगबग 15 लाख रुपे दो लडगियां उसके पती से ब्लैक मेल करके उनके फोटो और मतलब वीडियो कुछ बना के ब्लैक मेल करके ले चुकी हैं। पूरा घर परेशान और मतलब उनके जो सोना चांदी था वो भी उन लड़िकों के माद्यम से बिख चुका है। तो उसी संबंद में उन्होंने दस्तावेज भी प्रस्तुत किये तो बरिष्ट अधिकारियों को अबगत कराया गया। तो बरिष्ट अधिकारियों के आदे सनुसार कारवाई की गई जिसमें अपराद पंजीबत कर विवेचना में लिया गया। यह इनका क्या है एक मैंने जो अबजर्ब करा तो एक नए ट्रेंड चला है कि यह जैसे कोई ब्यक्ती परेशान है या कुछ है तो ऐसे उसको सर्च टाइब का करती है फिर उसको जाके उसको टार्गेट करना फिर उनसे बादशीत आगे बढ़ाना फिर उनको अपनी ग्रि बीडियो बगेरा बना लेना तो फिर जाके मतलब उनसे जो भी इनकी मांगे हैं पैसे हैं या और अन्य चीज़ जो भी इनका रहता है तो वो करती है जो की गलत है अभी तक की पूछता आज मैं उन्होंने ऐसा तो मतलब कुछ नहीं बताए लेकिन हाँ कापी लोग हो सकते और भी आगे ऐसी हो सकती है यूपिके शाजहांपुर जिले में गंगा घाटी की OCP संस्कृती से जुड़े 4500 साल पुराने तामबे के हारपून पर आदी शिफ की चित्रकारी मिली है इस संस्कृती के लोग अपने बचाफ के लिए जंगली जानवरों से सुरक्षा हेतों विबन प्रकार के हतियार रखते थे जिनका वजन 100 किलोग्राम से 2500 किलोग्राम तक था खास बात यह है कि हड़पा सब्यता से भी ऐसे तामबे के हतियार इतने बड़े पैमाने पर नहीं मिले है पुरात तत्वेता विजय कुमार ने बताया कि इस तामबे के हारपून पर आदिशीफ की तस्वेर अंकित है इस संस्कृति के लोग भाले तलवारे आरी चाकू जैसे विबिन पकार के हतियारों का इस्तमाल करते थे इसके अलावा लोग युद के देवता गरूर और कार्तिकेय की मूर्तियों भी रखते थे विशेश अग्यों ने इन हतियारों का क दो देवता जो है पैचाने जा सकते हैं इसमें एक तो गरूर जो बाद में विश्णू का वहन बना और इससे पहले जो देवता थे कार्तिकेय वो बाद में फिर बाद की माइथालोजी में शेव के पुत्र के रूप में दिखाए गए यह इसका प्रमुख उद्देश यह हर प्लाटून के साथ या हर बटालियन के साथ उनका ध्वज होता था सामने ध्वज जो इस तरह का ध्वज नहीं होता था जंडा नहीं होता था वो पक्का इस तरह का बनाते थे इसी को लगडी पे लगा के उपर से इसको ऐसा रखते थे इस तरह से उठा के रखते थे तो कि गरुण जो है आप एक किलो मीटर ऊपर उड़ता है वहां से डाइव लगा के वो सांप को पकड़ लेता कितना भी जैरीला सांप हो लेकिन उसको गरुण पकड़ के मार के खा जाता है इसको यह सैजादराय संस्थान के हैं और वहीं पर इसको डिस्प्ले किया जाएगा म् के रूप में इसका जो अभी जो आज की जो प्रेस कांफरेंस थी उसको दिखाने का यह उद्देश था कि यह इसका हतियार किसलिए फ्रयोग किये जाते थे उनके क्या देवी देवताओं थे और उन देवी देवताओं के आज के धर्म धार्मिक जो परिवेश है उससे हम क रूप देख रहे हैं उसके उद्विकास जिसको कहते हैं तो यही इस आज के प्रेस कॉंफरेंस का उद्देश था कि हम अपनी प्राचीन दरोहर को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं और कैसे निरंतरता है भारती संस्कृति में कैसे जो है उस समय कवीलाई संस्कृति थी जब सारा कव मिल जाते होंगे तो बड़ी सेना बनते होंगे यही कारण है कि उत्तरी भारत में हडपा का विस्तार नहीं हो पाया हडपा संस्कृति का विस्तार जो है यमुना के किनारे तक रहा या वो मेरट साहरनपूर और मुजफर नगर वाले इलाके में रहा इसके आगे नहीं हो प पाकृति पाई गई है उसके बारे में ये पेस्ट कांफेंस की जा रही है इसमें जो आप ये हार्पून देख रहे हैं ये हार्पून है इस पर छोटा सा चेहरा बना हुआ है इसके हथे पर तो ये उससे मिलता जुलता है आपने हडपा काल की जो एक सील है आदिशीव की सील इसके बाद इटेल उसका मैं दूँगा ये जो एक और मैं हार्पून'll मेंड़ को इसको बहुत बढ़े जानवर को मारने के लिए प्रियोग किया जाता होगा इसका आप साइज देख सकते हैं कि मतलब ये अगर ये किसी मनुस्तिक है तो दो बार आरपार हो जाए है इतना बड़ा हारपून है और इसमें कम से कम दस के लोगा इसमें शैफ्ट लगाते रहे होंगे और जो भी इस हारपून को लेके चलते थे या जो इसका प्रियोग करते थे वो सरीर से बड़े बलिष्ट रहे होंगे उसमें से बहुत सारे लोग काफी बलिष्ट रहे होंगे हम लोगों ने इसकी स्टैटिस्टिकल अनालिसिस किये जितने भी हथियार पाए गए है निगोही से तो उससे ये देखके पता चलता है क तीस परसेंट लोगों की जो उनकी साइज जो होती थी उनका वजन होता था बहुत जादा होता था वो भारी हारपून लेके चलते थे तो उनमें से बारी हारपून का एक उदारण ये है तो जो अन्य बातें जो इस संबंद में मुझे बतानी है कि ये आदीशियो की मुख जाब में जालंधर से लेके अयुद्या तक था और उत्तर से दक्षिन में ये हिमाले और विंद की परवत मालाएं हैं उनके बीच में इस्तित जो गंगा का मैदान था और आरावली का जो उत्तरी भाग है और राजस्थान का जो उत्तरी भाग है ये इस छेत्र में पाई जाती थी, OCP संस्कृती का जो कालखंड है वो 5000 इसा पूरु से लेके, 1700 इसा पूरु तक है और जो मैचोर हडपा जिसको हम लोग हडपा संस्कृत का बहुत नाम लेते हैं, उससे ये पहले से थी और उसके बाद तक रही, करीब 300 वर्स बाद तक हडपा संस्कृत के खतम होने के 300 वर्स बाद तक ये बनी रही, इस संस्कत के लोग बिभिन प्रकार के हथियार प्रयोग करते थे, जैसे भाले, तलवारें, छोटी तलवारें, जैसे अभी हारपून मैंने दिखाए, चिजल, चिजल जिससे लकड़ी को काटते थे, आरी, गडासा, चाकू, कड़े, रा गाओं होता था, उस संस्कृति का जो गाओं होता था, आज जैसे गाओं जैसा नहीं होता था, आज गाओं में सारे लोग एक जगे अपने मकान बनाते हैं, और उनके खेत गाओं के चारो तरफ होते हैं, पहले क्या करते थे लोग कि बीच में तो कोई मुख्य जो उनका OCP की, वहाँ उस साइट का मैंने अध्यन किया था, तो उसमें इसी प्रकार का सेटल्मेंट प्रेटर्न पाया गया था, सबसे प्रमुख बात जो है कि उस समय की जो जोपनियां वो जोपनी बनाते थे, कच्चे वेटेलेंड डॉप का मतलब बांस के दीवालें बनाके उस पे उस पे कीचर लगाके या जो वेटेलेंड डॉप से बनाते थे सारी अपनी जोपनियां और अपने खेत के बीच में ही बनाते थे, खेत की जो फसल होती रही होगी तो उसकी सुरक्षा के दिश्ट कोण से, अभी भी आप आदिवासी इलाकों में जाएंगे, तो आदिवास और सबसे प्रमुख बात उस OCP संस्कृति की थी कि सभी कभीले के सारे लोग सस्त धारन करते थे, क्योंकि जहां जहां इस तरह के हतियार मिले हैं, वो करीब धाई सो किलो, डेल सो किलो, दो सो किलो मिलते हैं, ऐसा लगता था कि तीर दनुस्तों सभी लोग रखते रहे तो उसका जो है, उसकी मिलत्यू सुनस्चित है, तो मुझे लगता है कि इन हतियारों के वो पूरा कभीला ससस्तर होता था, और दूसरी जो सबसे प्रमुख बात है कि इस तरह के हतियार इतनी बड़ी संक्या में, हडपा कि किसी भी साइट से नहीं पाए गये हैं, जो कि लोग हतियार मिलते हैं, तो ऐसा लगता है, ये इनके पास तामए का ज्यादा सुरोत था, और ये तामए के हतियारों का ज्यादा प्रियोग करते थे, और हडपा की तुलना में ये, इनकी धातू, जो मेटलर्जी थी, वो ज्यादा एडवांस थी, मेटलर्जिकल जो टे काचों में, फिर ढाल के जो इसकी जैसे आप इसको देखेंगे, पहले ये ढाला गया है, जो इसके काटे दिखाई पड़ 화 industry, ढाला गया है, और इसका जो मिदर вып है, ये ढला बाड़ में पीठ के बनाए गया है बाद में पीठ के ताकि नुगीली बनाई जा सके, ताकि इ प्रश्मी अगरवाल दूबे ने बताया कि आश्बाग में आरोपी के खिलाफ आफ IPR दर्ज कर ली गई है पिडिता की युवक से मुराकात कंप्यूटर क्लास में हुई थी जिसके बाद आरोपी युविती को एक होटल में ले गया और उसके साथ दुश्करम किया गया युवती और उसके परिजनों की शिकायत पर आरोपी युवक को गिरिफतार कर जेल भेज दिया गया है फिलहाल पुलिस मामले की गहन जांच कर रही है तो पिता के साथ आकर थाने में रिपोर्ट कराएगी जिसमें अप्राइथ पंजीबद किया जाकर रिष्णा की जा रही है उसके द्वारा कल पहली बार रिपोर्ट की गई है, पिता के संगान में जब उस बच्ची निलाएं तो पिता उसको लेकी थाने आए हैं, जिसके ततकाल प्रेकरें पंजी बद किया गया है, अभी वो सब पता किया जा रहा है, कल ही इसमा F.I.R. पंजी बद हुई है, उसके गिरफतारी के प्रयास किये जाए है, शीगर करें जिनकी उम्र लगबग 55 वर्ष बताई जा रही है, अग्यात हमलावर ने पेट में गोली मार दी, जिससे वह गंबीर रूप से घायर हो गये, परिजन ने घटना की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद मौके पर पहुं पुलिस ने आनन्फानन में गाहे अलसुविदार को अस्पताल में भरती कराया, पुलिस ने अग्यात हमलावर के विरुद मुकदमा दर्च करते हुए कारवाई प्रारंप कर दी है अग्यात ब्यक्ति ने किसी ने उनको बोली मार दी सूचना पर ततकाल पुलिस पहुंची और मजरूब को प्रात्मिक उप्चार के बाद बेहतर इलाज के लिए हैर सेंटर रिफर कराया गया है अग्यात ब्यक्ति के विरुद अभियोग पंजी करिद करके स्वाट सर्विल्यांस के टीम थानप्रभारी की टीम छेतरा जिक्यारी के नेत्रित में गठन करके स्विग्रे अध्यात ब्यक्ति के गर्यपतारी के जाएगी अभी के लिए इतना ही और ख़बरों के लिए आप देखते रहे है हॉन्बल ट्यूवी